दोस्तों आईटीसी लिमिटेड ने यहाँ पे फाइनल डिविडेंड अनाउंस कर दिया एंड साथ ही साथ में स्पेशल डिविडेंड भी अनाउंस कर दिया है। इसके साथ कंपनी के क्वार्टर फोर के रिजल्ट्स भी आउट हो चुके हैं। मैं हूं आरुष, आप देख रहे हैं FinoMedia By Aarush. आइए अब इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों आईटीसी लिमिटेड के डिविडेंड डिटेल्स की बात करने से पहले आइए बात कर लेते हैं कंपनी के क्वार्टर फोर रिजल्ट्स की। तो यहाँ पे सबसे पहले बात कर लेते हैं पास्ट रिटर्न्स की। तो पास्ट वन ईयर के अंदर में कंपनी ने यहाँ पे 52% के रिटर्न्स दिए हैं, जो कि लास्ट एक साल के हिसाब से काफ़ी ज़्यादा अच्छे रिटर्न्स हैं। अब आइए बात कर लेते हैं क्वार्टरली रिजल्ट्स की। तो यहाँ पे क्वार्टर फोर का रिजल्ट आप देख सकते हो, मार्च टू का क्वार्टर है एंड लास्ट क्वार्टर यहाँ पे दिसंबर टू का था। तो लास्ट क्वार्टर को साथ साथ कंपेयर भी कर लेंगे। सबसे पहले बात कर लेते हैं यहाँ पे सेल्स की। तो जहाँ पे लास्ट क्वार्टर के अंदर में दिसंबर टू वाले क्वार्टर थ्री के अंदर में जहां पे कंपनी की सेल्स 17,705 करोड़ की थी, वहीं अभी क्वार्टर फोर के अंदर में जो कंपनी की सेल्स है वो 17,635 करोड़ पे आ चुकी है। तो सेल्स के अंदर हमें एक छोटा सा डिक्लाइन देखने को मिल सकता है, जो कि आप कह सकते हो यहाँ पे एक नॉन नोटिसेबल डिक्लाइन है, मतलब एक्जैक्टली जितना पहले था उतना ही उतने की आसपास ही हमें जो है सेल्स देखने को मिल जाती है। तो ज़्यादा डिफरेंस यहाँ पे हमें देखने को नहीं मिला है। ऑपरेटिंग प्रॉफिट की बात करें तो लास्ट क्वार्टर के अंदर कंपनी का जो ऑपरेटिंग प्रॉफिट था वो सिक्स थाउजेंड सेवन हंड्रेड फाइव करोड़ का था एंड अभी इस क्वार्टर फोर के अंदर में जो कंपनी का ऑपरेटिंग प्रॉफिट है वो six thousand six hundred and twenty four crore पे आ चुका है। तो ऑपरेटिंग प्रॉफिट के अंदर में आप कह सकते हो यहाँ पे हमें एक थोड़ा सा डिक्लाइन देखने को मिला है एंड ये एक नोटिसेबल डिक्लाइन है। वहीं अगर हम बात करें कंपनी के नेट प्रॉफिट की, तो जहाँ पे लास्ट क्वार्टर के अंदर में कंपनी का नेट प्रॉफिट 5080 करोड़ का था, वहीं अभी क्वार्टर फोर के अंदर में कंपनी का जो नेट प्रॉफिट है वो बढ़ करके 5243 करोड़ पे आ चुका है। तो जहाँ पे कंपनी की सेल्स और ऑपरेटिंग प्रॉफिट डिक्लाइन में जाता हुआ देखने को मिला है, वहीं कंपनी की जो नेट प्रॉफिट है उसके अंदर हमें एक इंक्रीमेंट देखने को मिला है। उसका सीधा सा रीजन ये है कि कंपनी का अगर आप यहाँ पे अदर इनकम सोर्स देखेंगे तो उसके अंदर हमें इंक्रीज देखने को मिला है, जहाँ पे क्वार्टर थ्री के अंदर में अदर इनकम 595 करोड़ का था, वहीं अभी क्वार्टर फोर के अंदर में बढ़ करके 683 करोड़ पे आ चुका है। तो लगभग लगभग 90 करोड़ के आसपास हमें इंक्रीमेंट देखने को मिला है अदर इनकम के अंदर एंड उसी वजह से जो कंपनी का नेट प्रॉफिट है वो हमें ईयर ऑन ईयर काफी अच्छे इंक्रीमेंट में आता हुआ देखने को मिल गया है। तो इस वजह से आप कह सकते हो कि कंपनी के जो क्वार्टर फोर रिजल्ट है वो थोड़े से हमें बेटर आते हुए देखने को मिले हैं। वहीं अगर हम बात करें कंपनी के शेयर होल्डिंग पैटर्न्स की, तो मार्च 2023 वाले क्वार्टर का लेटेस्ट डेटा है हमारे पास में, जो कि क्वार्टर फोर है, जिसके अकॉर्डिंग यहाँ पे फॉरेन इंस्टीट्यूशंस के पास में कंपनी में 43.35% का स्टेक है, डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशंस के पास में 42.08% का स्टेक है। वहीं अगर हम बात करें गवर्नमेंट की, तो इनके पास में 0.04% का स्टेक है एंड बाकी का 14.52% का स्टेक पब्लिक यानी कि रिटेल इन्वेस्टर्स के पास में है। अब आइए बात कर लेते हैं आईटीसी लिमिटेड के ऑफिशियल डिविडेंड अनाउंसमेंट की। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो कंपनी ने यहाँ पे स्पेशल डिविडेंड अनाउंस किया two point seven five rupees पर स्टॉक के हिसाब से। साथ ही साथ में कंपनी ने यहाँ पे फाइनल डिविडेंड अनाउंस कर दिया six point seven five rupees पर स्टॉक के हिसाब से। तो टोटल कंपनी ने नाइन पॉइंट फाइव जीरो रुपीज़ का डिविडेंड अनाउंस किया है, मतलब हर एक स्टॉक के ऊपर में आपको साढ़े नौ यानी कि नाइन पॉइंट फाइव रुपीज़ का डिविडेंड मिलने वाला है। एंड इस डिविडेंड को देने की जो एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट है वो अभी तक अपकमिंग में है। तो कंपनी की तरफ से जैसी कोई भी ऑफिशियल अनाउंसमेंट आता है एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट को लेके, मैं आप लोगों को सबसे पहले इंटीमेट कर दूंगा। एंड दोस्तों आज की वीडियो के अंदर इतना ही। अब अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो वीडियो को जरूर से लाइक कर दीजिएगा, साथ ही साथ में इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिएगा, because Finomedia के अंदर आपको ऐसी स्टॉक मार्केट से रिलेटेड कंटेंट देखने को मिलता रहेगा। चलिए मिलेंगे किसी और वीडियो के अंदर, टिल then bye.